हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ psc यानी स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2023 के लिए यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। दोस्तों, अगर आप भी छत्तीसगढ़ psc में ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आपको cgpsc का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगी, कितना फीस लगेगा, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। इसके साथ ही ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए जल्दी से हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ psc का ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। सर्च एटे पर आना है और यहाँ पर आपको cgpsc लिख के सर्च कर देना होगा। इसके बाद सर्च रिजल्ट में यहाँ पर जो है psc की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे, छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन यानी cgpsc की ऑफिशियल वेबसाइट है हमारे सामने ओपन हो जाएगी। इस पेज में जैसे नीचे आएंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है, स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन लिखा हुआ आ जाएगा। बगल में यहाँ पर जो है अप्लाई का ऑप्शन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, पोस्ट से रिलेटेड पूरे डिटेल है यहाँ पर आ जाते हैं। पहले नंबर पर क्लिक करके आप एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं कि कितना सारा पोस्ट है, क्या क्या नियम एवं शर्तें हैं, पूरी जानकारी आप देख सकते हैं। इस बारे में हमने पहले ही वीडियो बना दिया है, उस वीडियो को देखकर आप जो है पूरा डिटेल जान सकते हैं। सो आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए सेकंड नंबर पर click here to apply online लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन करने का पेज है वह आ जाता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि यदि आप cgpsc में पहली बार ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करा लेना होगा। अगर आप पहले भी cgpsc में फॉर्म भर लिए हैं तो यहाँ पर आपको लॉगिन करके आपका पूरा डिटेल डालना है, यानी आईडी पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपका पूरा नाम लिख देना होगा। इसके बाद नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। इसके बाद नीचे आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर सबमिट कर देना होगा। इसके बाद नीचे जनरेट ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर एक ओटीपी आ जाएगी। सबसे पहले आप अपने मोबाइल नंबर के ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद आप अपने ईमेल पर आए हुए ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे सबमिट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे ही हम सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे हमारा प्रोफाइल है यहाँ पर लॉगिन हो जाता है। अगर दोस्तों पहली बार फॉर्म भर रहे हैं तो इस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना होगा। अगर दोस्तों पहले ही फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर मांगा जाता है। अगर आप अपने ईमेल आईडी या पासवर्ड को भूल गए हैं तो नीचे फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपने पासवर्ड को दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले ईमेल आईडी मांगी जाएगी, तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी दे देंगे।
अगर आप ईमेल आईडी भूल गए हैं तो उसे भी आप रिकवर कर सकते हैं। ईमेल आईडी देने के बाद दोस्तों आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर आपको नया पासवर्ड क्रिएट कर लेना होगा। नया पासवर्ड बना लेने के बाद आपको दोबारा लॉगिन के पेज पर आना है और जो आपने ईमेल आईडी डाली है उसको डालेंगे, नया पासवर्ड बनाया होगा उसको डाल के आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका प्रोफाइल है लॉगिन हो जाता है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए इस पेज में आपको नीचे आना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट की बात करें तो 242 पोस्ट यहाँ पर निकाले गए हैं। यहाँ पर स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2023 लिखा हुआ आ रहा है। इसके साथ ही जो स्टार्टिंग डेट है 1 दिसंबर यानी आज से स्टार्ट हो रहा है। लास्ट डेट की बात करें तो आप यहाँ पर 30 दिसंबर तक ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। फॉर्म अप्लाई करने के लिए स्टेट सर्विस एग्जाम लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आता है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन है वह यहाँ पर आ जाता है। आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और नाम यहाँ पर शो हो जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना फादर्स नेम लिख देना होगा। आपको बता दूं कि अगर आप जो है पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो ये सारे डिटेल आपको फिल करने पड़ेंगे। अगर आप पहले ही रजिस्ट्रेशन करा लिए हैं यानी कि आपने पहले भी जो है पीएससी में फॉर्म भर लिया है तो दोस्तों यहाँ पर आपको डायरेक्ट लॉगिन करेंगे तो ये सारे डिटेल है ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हुआ आ जाएगा। अगर कुछ यहाँ पर डिटेल गलती होती है तो उसे आप सुधार भी कर सकते हैं। फादर्स नेम डाल लेने के बाद नीचे आपको अपना मदर्स नेम डालना होगा। दोस्तों ये सारे डिटेल्स है आप अपने सर्टिफिकेट के अनुसार ही फिल कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर नेशनलिटी में इंडियन सिलेक्टेड आ जाएगा। रिलीजन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी आपकी धर्म होगी उसको यहाँ पर आपको एंटर कर देना होगा। जेंडर पर क्लिक करेंगे तो मेल, फीमेल, थर्ड जेंडर जो भी आपकी जेंडर होगी उसको आपको सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद मैरिटल स्टेटस यानी जो है वैवाहिक स्थिति पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अगर आपका विवाह हो गया है तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे आप। अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद नीचे डेट ऑफ बर्थ मांगा जा रहा है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाता है। दोस्तों आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इसी कैलेंडर को ही सिलेक्ट करके जो है फिल करना होगा, क्योंकि अगर आप कैलेंडर को सिलेक्ट करके फिल नहीं करते हैं तो नीचे जो है ऑप्शंस यहाँ पर फिल हुआ नहीं आता है, यहाँ पर एज कैलकुलेट नहीं होती है। इसीलिए आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर कैलेंडर से ही सिलेक्ट करना होगा। सबसे पहले कैलेंडर से यहाँ पर जो है डेट ऑफ बर्थ की ईयर सिलेक्ट करेंगे, मंथ सिलेक्ट करेंगे और डे को सिलेक्ट कर देंगे। जैसे यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे यहाँ पर जो है आपका एज है कैलकुलेट होके आ जाता है। इसके बाद नीचे बर्थडे प्लेस पूछा जा रहा है, आपका जन्म कौन से जगह पर हुआ है उस जगह यानी गांव या आप अपने एरिया का नाम लिख सकते हैं। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मांगा जा रहा है कि आप अपने डेट ऑफ बर्थ की वेरिफिकेशन के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप अपने टेंथ के मार्कशीट, ट्वेल्थ या जो है इलेवन के इक्विवेलेंट का मार्कशीट या आप अपने बर्थ सर्टिफिकेट को यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट के रूप में दे सकते हैं। अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो यहाँ पर आप जो है टेंथ मार्कशीट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर टेंथ का मार्कशीट का यहाँ पर रोल नंबर या सर्टिफिकेट नंबर होगा तो उसको यहाँ पर आपको एंटर कर देना होगा।
इसके बाद नीचे आएंगे तो छत्तीसगढ़ रेसिडेंशियल डिटेल यानी छत्तीसगढ़ के निवासी के लिए यहाँ पर डिटेल मांगा जा रहा है। अगर दोस्तों आप छत्तीसगढ़ के निवासी हैं यानी छत्तीसगढ़ के डोमिसाइल आपके पास है तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे। अगर आपके पास डोमिसाइल यानी निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद निवास प्रमाण पत्र आपका कौन से ज़िले से बना है उस ज़िले को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। आपके जो रेसिडेंशियल यानी निवास प्रमाण पत्र है उसमें सारा डिटेल देखने को मिल जाएगी। इसके बाद लोकेलिटी में जैसे ही क्लिक करेंगे, अगर दोस्तों आप शहरी हैं तो यहाँ पर अर्बन पर क्लिक करेंगे, ग्रामीण होंगे तो यहाँ पर आपको रूरल पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ से आपकी कैटेगरी मांगी जा रही है। कैटेगरी पर क्लिक करेंगे तो अनरिजर्व SC, ST, OBC जो भी आपकी कैटेगरी होगी यहाँ पर आपको अपना कैटेगरी सिलेक्ट कर लेना है। नीचे कैटेगरी की सर्टिफिकेट यहाँ पर नंबर मांगा जाता है। सो दोस्तों आपकी जो जाति प्रमाण पत्र बनी होगी उस पर एक जो सर्टिफिकेट नंबर होगा उसी सर्टिफिकेट नंबर को यहाँ पर आपको टाइप कर देना होगा। नीचे सर्टिफिकेट इशू डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है कि आपका सर्टिफिकेट है कौन से डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है, उस, उस जिले को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना होगा। दोस्तों ये सारे डिटेल आपके जो जाति प्रमाण पत्र में मिल जाएंगे यानी कास्ट सर्टिफिकेट में पूरे डिटेल यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके बाद सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी पूछा जा रहा है कि आपका सर्टिफिकेट किसके द्वारा जारी किया गया है। बहुत सारे कैंडिडेट का जो सर्टिफिकेट है सब डिविजनल ऑफिसर यानी कार्यालय अनुभागीय अधिकारी यानी सब डिविजनल ऑफिसर के द्वारा बनाया जाता है। तो यहाँ पर आपके सर्टिफिकेट के अनुसार यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट अथॉरिटी का यहाँ पर नाम आपको टाइप कर देना होगा। इसके बाद सर्टिफिकेट इशू डेट पूछा जा रहा है कि आपका सर्टिफिकेट कौन से डेट पर बना हुआ है, तो वह डेट आपके सर्टिफिकेट यानी आपके कास्ट सर्टिफिकेट पर ये सारे डिटेल मिल जाएंगे। इसको उस डेट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है पीएच का डिटेल मांगा जा रहा है। अगर आप दिव्यांग होंगे या पीएच कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होंगे तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पर एक्स सर्विसमैन का यहाँ पर जो है डिटेल मांगा जा रहा है। अगर दोस्तों आप एक्स सर्विसमैन कैटेगरी यानी एक्स सर्विसमैन होंगे तो यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन नहीं हैं तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। अदर डिटेल के रूप में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। सबसे पहले पूछा जा रहा है कि आप छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे। अगर आप छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे तो यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करके यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होंगे तो यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। इसके साथ यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आप जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जो है एम्प्लॉय हैं, तो इस प्रकार से यस नो यहाँ पर कर देंगे। नीचे क्या आप जो होमगार्ड के रूप में सर्विस दे चुके होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना होगा। अगर आप शिक्षाकर्मी या पंचायत कर्मी होंगे तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होंगे तो नो पर क्लिक कर देंगे। अगर आप छटनी एम्प्लॉय होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा।
अगर आपको छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की तरफ से इंटरकास्ट मैरिज पर कोई अवार्ड मिला होगा तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं मिला होगा तो यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट द्वारा राजीव गांधी पुरस्कार, गुंडाधर पुरस्कार जैसे आपको जो है अगर कोई अवार्ड या पुरस्कार मिला होगा तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं मिला होगा तो यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। अगर आपको किसी एग्जामिनेशन से बाहर निकाला होगा तो यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे, अदरवाइज यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे। किसी सर्विस में आपको जो है टर्मिनेट या पनिश्ड किया होगा तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। आपके खिलाफ कोई क्रिमिनल केस हुआ होगा तो यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर नो पर आपको क्लिक कर देना होगा। इस प्रकार से दोस्तों जितने भी यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आप एप्लीकेबल होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेबल नहीं होंगे तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद अगर आप विधवा होंगे तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होंगे तो यहाँ पर नो पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद जो भी आप पूरा डिटेल दिए हैं सभी डिटेल को आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कोई गलती आपको नहीं करना है। सारे डिटेल सही हो जाने के बाद आपको इस पेज में नीचे आना होगा और सेव के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका फर्स्ट स्टेप है वह कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद सेकेंड स्टेप में हमारे यहाँ पर एड्रेस को फिल करना होगा। एड्रेस फिल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर परमानेंट एड्रेस लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ पर आप अपना पूरा एड्रेस फिल कर देंगे। नीचे स्टेट लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद आप अपना डिस्ट्रिक्ट यानी जिला सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे आपसे पिन कोड मांगा जा रहा है तो आप अपना पिन कोड यहाँ पर डाल देंगे। पिन कोड डालने के बाद नीचे नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पूछा जा रहा है, आपके नज़दीक में जो भी पुलिस स्टेशन का नाम होगा उसको यहाँ पर आपको जो है टाइप कर देना है। इसके बाद नीचे आपसे करस्पॉन्डेंस एड्रेस मांगा जा रहा है। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम होगा तो यहाँ पर आपको टिक करना होगा। जैसे यहाँ पर टिक करेंगे सारा डेटा है ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल होके आ जाता है। अगर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस का पूरा डिटेल है वह फिल कर लेना है। इसके बाद इस पेज में नीचे आएंगे और सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे हमारा नेक्स्ट स्टेप यानी क्वालिफिकेशन डिटेल डालने का ऑप्शन है वह आ जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर नोट लिखा हुआ आ रहा है कि आप अपने क्वालिफिकेशन को सीक्वेंस के माध्यम से डालेंगे, यानी कि आपके पास जितने भी क्वालिफिकेशन डिटेल है सभी का डिटेल यहाँ पर आपको फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको इंटरमीडिएट यानी कक्षा बारहवीं के डिटेल फिल करना है। उसके बाद आप जो भी कोर्स किए हैं, डिप्लोमा किए हैं या दोस्तों आपने जो है कॉलेज किया है यानी डिग्री किया है उसका डिटेल फिल करेंगे। उसके बाद अगर आपने पीजी कर रखा होगा तो पीजी का डिटेल फिल करेंगे या अदर कोर्स कर रखा होगा तो वो सारे डिटेल यहाँ पर आपको जो है क्रमशः फिल करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर जो भी आप इन्फॉर्मेशन देंगे यहाँ पर जो है सीक्वेंस वाइज देंगे, यानी कि सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं इंटरमीडिएट से आपको स्टार्ट करना है, यानी कि क्वालिफिकेशन में यहाँ पर कक्षा बारहवीं से आपको डिटेल को फिल करना होगा। क्वालिफिकेशन टाइप में जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे सबसे पहले इंटरमीडिएट यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। नीचे नेम आप कोर्स मांगा जा रहा है तो हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट स्कूल यहाँ पर आपको जो है टाइप कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर बोर्ड या यूनिवर्सिटी मांगी जा रही है, तो यहाँ पर आपको अपना जो है बोर्ड लिख देना होगा, यानी कि ट्वेल्थ आप किस बोर्ड से किए होंगे, छत्तीसगढ़ बोर्ड से किए हैं या सीबीएसई से किए हैं या अदर बोर्ड से किए हैं, ओपन बोर्ड से, उसको यहाँ पर आपको जो है टाइप कर देना होगा। अगर आपने जो है छत्तीसगढ़ बोर्ड से ट्वेल्थ कर रखा होगा तो यहाँ पर जो आपको cgpsc लिख देना होगा। इसके बाद नीचे इंस्टीट्यूट नेम लिखा हुआ आ रहा है, तो आपका कॉलेज का नाम यानी स्कूल का नाम क्या था यहाँ पर आपको उसे टाइप कर देना होगा। पासिंग ईयर में आप कौन से ईयर में जो है ट्वेल्थ पास आउट थे उस ईयर को सिलेक्ट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर मार्क्स टाइप पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपका सर्टिफिकेट नंबर बेसिस पे है तो यहाँ पर मार्क्स पर क्लिक करेंगे, ग्रेड वाला होगा तो यहाँ पर ग्रेड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप मार्क्स पर क्लिक करेंगे यहाँ पर सबसे पहले आउट ऑफ पूछा जा रहा है, तो टोटल नंबर का यहाँ पर आप पेपर कितना था उसको लिखेंगे। ऑब्टेन मार्क्स में आपको कितना नंबर मिला हुआ है वह लिख देंगे और यहाँ पर परसेंटेज ऑटोमेटिक फिल होके आ जाता है। दोस्तों ये सारे डिटेल आपको बड़े ध्यान से फिल करना है, यहाँ पर कोई गलती नहीं करना है। इसके बाद एक बार सारा डिटेल आपको चेक कर लेना होगा और नीचे आएंगे, यहाँ पर एड का ऑप्शन से यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका सर्टिफिकेट यानी जो भी आप डिटेल डालें यहाँ पर एड हो जाता है। जैसे यहाँ पर ऊपर आएंगे दोबारा यहाँ पर क्वालिफिकेशन टाइप पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है इसके बाद डिप्लोमा, ग्रेजुएशन जो भी आप कोर्स किए हैं इसको आपको सिलेक्ट कर देना होगा। अगर आप ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट ग्रेजुएशन किए हैं तो यहाँ पर ग्रेजुएशन पर आपको क्लिक करना है। नेम आप कोर्स, बोर्ड, यूनिवर्सिटी, ये सारे डिटेल आपको अच्छे से आपके जो सर्टिफिकेट के अनुसार फिल कर लेना होगा। इंस्टीट्यूट नेम, पासिंग ईयर, जो है पास्ट का रिजल्ट, तो ये सारे डिटेल आप अपने सर्टिफिकेट को देखकर आसानी से जो है फिल कर लेंगे, क्योंकि अगर ये सारे डिटेल मैं फिर से दोबारा बताने लगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पर जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन यानी जितने भी आपके सर्टिफिकेट हैं सभी सर्टिफिकेट को यहाँ पर आपको बारी बारी फिल करना है। चलिए मैं फटाफट पूरा डिटेल यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्वालिफिकेशन में यहाँ पर जो है तीन जो है क्वालिफिकेशन ऐड कर लिया है। सबसे पहले इंटरमीडिएट यानी कक्षा बारहवीं, उसके बाद ग्रेजुएशन। अगर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के भी डिटेल यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपने बी एड, एम एड जो भी अदर कोर्स किया होगा उसका भी यहाँ पर डिटेल आप फिल कर देंगे। दोस्तों जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन होगा वही डिटेल आपको फिल करना होगा। अगर आपके पास केवल ग्रेजुएशन है तो यहाँ पर आपको बारहवीं और ग्रेजुएशन के ही डिटेल फिल करने होंगे। इसके बाद इस पेज में नीचे आएंगे, यहाँ पर कुछ जो है नियम एवं शर्तें हैं, यहाँ पर आपको चेक मार्क कर लेना होगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर अगले स्टेप में यहाँ पर जो है वर्क एक्सपीरियंस मांगा जाता है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस होगा तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होगा तो यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे। अगले स्टेप में हमें अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पर देखेंगे तो जो फोटो और सिग्नेचर की साइज यहाँ पर दी गई है। फोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड फोटो लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों अगर बता दूं कि अगर आप जो है लॉगिन कर लिए हैं तो यहाँ पर आपने पहले जो फोटो डाला होगा वही फोटो यहाँ पर शो हो जाएगा। अगर आप अपना फ़ोटो चेंज करना चाहते हैं तो आप अपना फ़ोटो भी चेंज कर सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर आप अपना सिग्नेचर चेंज कर सकते हैं या उसे अपलोड भी कर पाएंगे।
फोटो सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद नीचे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर हमें क्लिक कर देना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने यहाँ पर पोस्ट का डिटेल डालने का जो पेज है वह आ जाता है। सबसे पहले सिलेक्ट पोस्ट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन प्रीलिम्स लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे पोस्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर आ जाएगा। आपको बता दूं कि अगर आप जो है ये सभी पोस्ट में ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम आपके पास ग्रेजुएशन यानी स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आपके पास स्नातक की डिग्री है तो यहाँ पर आपको नीचे सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यस के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। इसके बाद नीचे सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एप्लीकेंट नाम, आपका नाम यहाँ पर मांगा जाता है, तो यहाँ पर आपको पूरा नाम दोबारा एंटर कर देना होगा और नीचे आपको सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर दोबारा क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स देखेंगे तो यहाँ पर पोस्ट का डिटेल आ जाता है। इसके साथ जो आपने फॉर्म भरा है उसका पूरा प्रीव्यू आ जाएगा। जो भी आपने फॉर्म भरते समय डिटेल डाले हैं वो सारे डिटेल यहाँ पर आपको चेकआउट कर लेने होंगे। अगर यहाँ से कोई गलती हो जाती है तो यहाँ से आप अभी भी एडिट कर पाएंगे। सारा डिटेल आपको अच्छे से चेक कर लेना होगा। सारा डिटेल सही हो जाने के बाद आपको इस पेज में नीचे आना है। जैसे इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर सबसे पहले सेंटर प्रेफरेंस यानी आपके एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। यहाँ पर सेंटर प्रेफरेंस पर क्लिक करेंगे तो सभी डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाता है। आपको जिस डिस्ट्रिक्ट में अपना एग्जाम सेंटर लेना है उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है 47.20 यहाँ पर जो है पेमेंट लगने वाला है। ये जो चार्ज है डिटेल है आप यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एग्री कर देंगे। जैसे आप एग्री के बटन पर क्लिक करेंगे आपका पेमेंट गेटवे है यहाँ से ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखेंगे तो credit card, debit card, net banking और यूपीआई, ये सारे जो है पेमेंट के माध्यम हैं। आप इनमें से किसी एक मीडियम को सिलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप जो है भीम यूपीआई यानी गूगल पे या फ़ोन पे से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है यूपीआई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी डालना होगा। यहाँ पर यूपीआई के आईडी के जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेने होंगे। यूपीआई आईडी डाल लेने के बाद यहाँ पर जो है मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। आप अपने गूगल पे, फोन पे यहाँ जिस आईडी डाले होंगे उस एप्लीकेशन पर जाकर आपको एक रिक्वेस्ट मिल जाएगी। उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके आपको पेमेंट कंप्लीट कर लेना है। अगर दोस्तों यूपीआई से पेमेंट नहीं करना चाहते हैं, कोई एरर आता है तो आप अपने जो आप अपने एटीएम कार्ड यानी डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद your payment has been successful completed लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद इस पेज में आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिविटी सेक्शन में सबसे पहले पोस्ट का नाम, एप्लीकेशन नंबर, आपका नाम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एक्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे व्यू फॉर्म डिटेल्स पर आपको क्लिक करना होगा। जो भी आप फॉर्म भरे हैं उसका पूरा डिटेल आ जाता है। इस फॉर्म को प्रिंट करने के लिए ऊपर प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा।
जैसे आप प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपका जो यह एप्लीकेशन फॉर्म है प्रिंट होने के लिए इस प्रकार से आ जाता है। सो यहाँ पर देख सकते हैं यह पीडीएफ फॉर्मेट में आपको सेव कर लेना होगा। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको फाइल सेलेक्ट करने के लिए पूछा जाता है। आप जिस फाइल में इस जो है पीडीएफ को रखना चाहते हैं यहाँ पर जो है फाइल सेलेक्ट करके सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका यह एप्लीकेशन फॉर्म है पीडीएफ फॉर्मेट में सेव हो जाता है। इसके बाद आपको किसी कंप्यूटर शॉप में जाकर इसे प्रिंट करा लेना होगा। इसके बाद दोस्तों ऊपर आके यहाँ पर लॉगआउट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से आप cgpsc के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आसानी से घर बैठे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। I hope दोस्तों हमारे द्वारा दिया गया जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।